NDA की मीटिंग में नीतीश के राइट वाली कुर्सी खाली क्यों? बिहार सीएम के चेहरे पर मुस्कान तो ललन सिंह दिखे सीरियस। बिहार के विधानसभा चुनाव से पहले आखिरकार चल क्या रहा है और nitish kumar का क्या अगला बड़ा कदम होने वाला है? NDA में जिस तरीके के हालात देखे जा रहे हैं, क्या वो ये बताते हैं कि बहुत बड़ा खेल अब होने वाला है? NDA में क्या बहुत बड़ी तस्वीर बदलने वाली है? बिहार में सियासी हलचल तेज हो गई। मुख्यमंत्री nitish kumar ने पटना में NDA नेताओं की अहम बैठक बुलाई। इस बैठक में सांसद, विधायक, 20 सूत्री के अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष और NDA के सभी दलों के बड़े नेता शामिल हैं। मुख्यमंत्री आवास पर हो रही इस बैठक में ये कयास लगाए गए कि बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले खेल हो सकता है। इस बीच एक तस्वीर सामने आई जिसमें nitish kumar के दाएं साइड वाली कुर्सी खाली है, उनके बाईं ओर दोनों डिप्टी सीएम बैठे हैं और बिहार बीजेपी अध्यक्ष दिलीप जायसवाल की ओर देखकर cm nitishkumar मुस्कुरा रहे हैं, जबकि फोटो में दिख रहे केंद्रीय मंत्री ललन सिंह काफी ज्यादा सीरियस हैं। वैसे मीटिंग को लेकर जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने बताया कि NDA इस बैठक में अपनी एकजुटता का प्रदर्शन करेगा। जेडीयू के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष संजय कुमार झा के मुताबिक इस बैठक में 2025 के विधानसभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा होगी। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल ने कहा कि बैठक में NDA सरकार के कामकाज को जनता तक पहुंचाने और कई दूसरे मुद्दों पर चर्चा किए जाने की संभावना है। ये बैठक ऐसे समय पर हो रही है जब बिहार में 4 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, जिसे 2025 के विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल माना जा रहा है। प्रशांत किशोर ने भी बिहार में अपनी पार्टी बना ली और आरसीपी सिंह भी 31 अक्टूबर को नई पार्टी बनाने वाले हैं। ऐसे में nitish kumar इन नई चुनौतियों से निपटने की रणनीति में भी हैं। इस बैठक में वो बना सकते हैं। दरअसल अपने दर्शकों को बता दें, बिहार विधानसभा चुनाव से पहले ये तस्वीर बहुत कुछ कहती है। ऐसे में माना जा रहा है कि ये बैठक कहीं ना कहीं ये बताती है कि क्या वाकई एक बड़ा खेल होने वाला है। और अगर nitish kumar के चेहरे पर मुस्कुराहट है तो समझिए बहुत कुछ बिहार में अब देखने को मिलने वाला है, जिसका असर दिल्ली की सत्ता पर भी दिखाई देगा।